Hello children, welcome to your SST class. Today we will discuss chapter 6th of Civics, that is Rural Administration. A quarrel in the village. Mohan एक किसान है। उसकी फैमिली का अपना एक छोटा सा एग्रीकल्चरल फील्ड है जिस पर वो कई सालों से फार्मिंग करते आ रहे हैं। मोहन के फील्ड से अगला फील्ड रघु का है और रघु की लैंड मोहन की लैंड से एक छोटी सी बाउंड्री से सेपरेट हो रही है, जिसे बंद कहते हैं। एक सुबह मोहन ने नोटिस किया कि रघु ने अपना बंद कुछ फिट आगे शिफ्ट कर लिया है और ऐसा करते हुए मोहन की लैंड का कुछ हिस्सा रघु के फील्ड में आ गया। ये तो होना ही है ना चिल्ड्रन, जब उसने बंद आगे शिफ्ट किया तो मोहन की लैंड का कुछ हिस्सा रघु की लैंड में आ गया, तो रघु के फील्ड का जो साइज है वो बढ़ गया। मोहन बहुत गुस्से में था, लेकिन वो थोड़ा डरा हुआ भी था, क्योंकि रघु के परिवार के पास बहुत सारे खेत थे और इसके अतिरिक्त उसके चाचा उस गांव के सरपंच थे। लेकिन फिर भी मोहन ने हिम्मत बटोरी और रघु के घर चला गया। रघु और मोहन के बीच में हीटेड आर्ग्यूमेंट हुआ, काफी गर्मा गर्मी हुई, लेकिन रघु ने ये मानने से इनकार कर दिया कि उसने अपने बंद को आगे शिफ्ट किया है। उसने अपने हेल्पर्स में से एक हेल्पर को बुला लिया और वो दोनों मोहन पर चिल्लाने लगे, उसे पीटने लगे। जब पड़ोसियों ने ये हल्ला गुल्ला सुना तो वो उस जगह पर आए जहां पर मोहन को पीटा जा रहा था और उसके पड़ोसी मोहन को ले गए। मोहन को सिर और हाथ पर काफी चोट आई थी। एक पड़ोसी ने उसे फर्स्ट एड दी। उसका फ्रेंड जो विलेज पोस्ट ऑफिस से दौड़ा आया था, उसने सलाह दी कि उन्हें लोकल पुलिस स्टेशन पर जाना चाहिए और रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए। लेकिन दूसरे डाउटफुल थे कि ये गुड आइडिया है या नहीं है, क्योंकि ये वो महसूस कर रहे थे कि इससे पैसे की बर्बादी होगी और कुछ हासिल नहीं होगा। कुछ लोगों ने तो कहा कि रघु का परिवार पहले ही पुलिस स्टेशन से कांटेक्ट कर चुका होगा। काफ़ी डिस्कशन के बाद ये फैसला लिया गया कि मोहन अपने कुछ पड़ोसियों के साथ जिन्होंने ये घटना देखी है पुलिस स्टेशन जाएगा। Area of the police station. जब वो पुलिस स्टेशन जा रहे थे तो रास्ते में एक पड़ोसी ने कहा कि हम कुछ और पैसा क्यों नहीं स्पेंड करते, अगर हम इसमें कुछ और पैसा ऐड कर देते हैं तो हम टाउन के मेन पुलिस स्टेशन पे चलते हैं। लेकिन मोहन ने एक्सप्लेन किया कि बात पैसे की नहीं है, हम अपना केस इसी पुलिस स्टेशन में दर्ज कर सकते हैं क्योंकि हमारा गांव जो है वो इसी एरिया में आता है। Every police station has an area that comes under its control. All persons in that area can report cases or inform the police about any theft, accident, fight, etc. The work at the police station. When they reached the police station, Mohan went to the person in charge, that is SHO, and told him what had happened. He also said that he wanted to give the complaint in writing. The SHO rudely brushed him aside, saying that he couldn't be bothered to waste his time writing down minor complaints and then investigating them. Mohan ने उन्हें अपनी चोटें दिखाई, लेकिन एसएचओ को यकीन नहीं हुआ। मोहन बहुत पजल था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए, कैसे वो अपनी कंप्लेंट दर्ज कराए। He went and called his neighbors into the office. They argued strongly that Mohan had been beaten up in front of them. और अगर उन्होंने मोहन को ना बचाया होता तो मोहन को गंभीर चोटें आ सकती थी। They insisted that the case be registered. Finally, the officer agreed. He asked Mohan to write down his complaint and also told the people that he would send a constable the next day to investigate the incident. Maintenance of land records. आपने देखा कि मोहन और रघु के बीच उनके खेतों की बाउंड्री को शिफ्ट करने को लेकर बहुत गर्मा गर्मी हुई।
क्या कोई रास्ता है जिससे उनके इस झगड़े को शांतिपूर्वक तरीके से सुलझाया जा सके? क्या गाँव में कौन सी ज़मीन किसकी है, इस बात का रिकॉर्ड रखा जाता है? चलिए देखते हैं। Measuring land and keeping land records is the main work of the Patwari. The Patwari is known by different names in different states. He is responsible for a group of villages. The Patwari maintains and updates the records of the village. This is called Khasra, record of Patwari. It identifies which plot of land is owned by whom. Such type of map and the corresponding details from the register are a small part of the records kept by the Patwari. The Patwari usually has ways of measuring agricultural fields. In the above instance, the Patwari would have measured both Mohan's and Raghu's fields and compared them with the measurements on the map. If they did not match, then it would be clear that the boundary of the fields has been changed. The Patwari is also responsible for organizing the collection of land revenue from the farmers and providing information to the government about the crops grown in this area. This is done from the records that are kept, and this is why it's important for the Patwari to regularly update these. Farmers may change the crops grown on their fields, or someone may dig a well somewhere. And keeping track of all this is the work of the revenue department of the government. Senior people in this department supervise the Patwari's work. All states in India are divided into districts. For managing matters relating to land, these districts are further subdivided. These subdivisions of a district are known by different names such as Tehsil, Taluka, etc.
At the head is the district collector and under his are the revenue officers, also known as tehsildars. They have to hear disputes. They also supervise the work of the patwaris and ensure that records are properly kept and land revenue is collected. They make sure that the farmers can easily obtain a copy of their record, students can obtain their caste certificates, etc. The Tehsildar's office is where land disputes are also heard. A new law, Hindu Succession Amendment Act 2005. Often when we think of farmers who own land, we think of men. Women are seen as people who work on the fields, but not as people who own agricultural land. Till recently, in some states, Hindu women did not get a share in the family's agricultural land. After the death of the father, his property was divided equally only among his sons. Recently, the law was changed. In the new law, sons, daughters, and their mothers in Hindu families can get an equal share in the land. The same law will apply to all states and union territories of the country. The law will benefit a large number of women. For example, Sudha is the eldest daughter of an agricultural family. She is married and lives in a neighboring village. After her father's death, Sudha often comes to help her mother with the farming work. Her mother has asked the Patwari to transfer the land and enter her name along with the names of all the children in his record. Clear children? Now thank you. This lesson has been completed. Bye bye. Take care.